हेलो बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं 2021 का जो फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर था, उसमें आज हम बात करेंगे कि dispersion and scattering of light जो आपका चैप्टर है उसमें कितने सवाल पूछे गए हैं और किस तरह के सवाल पूछे गए हैं। तो आज हम इसको सॉल्व करेंगे। अगर आपको आता है तो आप वीडियो को पॉज करेंगे, पॉज करने के बाद आप इसको सॉल्व करेंगे, फिर हमारे साथ सॉल्व करेंगे। तो हो जाओ तैयार, क्योंकि दुश्मन है तैयार। तो जल्दी से कॉपी पेन तैयार कर लो और वीडियो अगर चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लो और अपने डाउट वगैरह जो है आप अपने कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या मेरे WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, ज़्यादा समय ना गवाते हुए। ये सवाल आपको दिख रहा है, यानी कि 24, 26 दो सवाल पूछा है 4 मार्क्स का, 4 मार्क्स एंड, uh, 4 एंड कितना था, कितना 4, एक बार देख लेता हूँ मैं। ये वाला तो 24 वाला 4 मार्क्स का है आपका, और, uh, आपका जो 26 वाला है ये 4 मार्क्स का है, और 26 वाला भी 4 मार्क्स का है, यानी 8 मार्क्स का सवाल आपसे पूछा है। अकेला चैप्टर है आपका dispersion and scattering of light से पूछा है, जिसमें आपका पहला सवाल है explain why the sky when observe from earth appears blue but when observe from a satellite appears dark. और दूसरा पूछता है waves of wavelengths 3900 angstrom and 7800 angstrom are found in the scattered beam of sunlight in the smoke of a chimney. Find the ratio of the intensities of the two wavelengths in the scattered beam. तो इस तरीके से 24 वाला अगर आपको आता है तो आप वीडियो को पॉज कर लें, पॉज करने के बाद एक बार इसको ट्राई करें। हम कहते हैं नहीं आता तो भी एक बार करो आप, उसके बाद हमारे साथ करना, राइट। चलिए अब मिलके इसको करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि जो आपसे कहता है कि explain why the sky when observe from earth appears blue. देखिए यदि आप धरती से देखेंगे आसमान को तो आपको ब्लू दिखाई देगा, लेकिन अगर कोई सैटेलाइट से देखेगा वहाँ के आसमान को तो उसको वो डार्क यानी अंधेरा दिखाई देगा। तो कोई भी ब्लू कलर ही क्यों, देखिए जो सन होता है, ये टॉपिक मैं पढ़ा चुका हूँ, चैप्टर कंप्लीट करवा चुका हूँ, आप इसको जाके देख सकते हैं। तो जो एटमॉस्फेयर होता है, एटमॉस्फेयर में बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, गैसेस पार्टिकल्स होते हैं, जिनमें स्कैटरिंग होता है। स्कैटरिंग मतलब इधर से आ रहा है ये सनलाइट आ रहा है, व्हाइट लाइट है, स्कैटर हुआ और स्कैटर होने के बाद इनके जो कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स होते हैं उनमें ब्रेक डाउन हो जाता है। तो जब कलर ब्रेक होता है बच्चों तो उसमें हमेशा आपको क्या ध्यान देना होता है कि 7 कलर्स में ब्रेक होता है। कितने कलर्स में ब्रेक होता है? ये एक सनलाइट जो है विबग्योर, आपने पढ़ा है ना विबग्योर, ये जो 7 कलर्स है इन 7 कलर्स में होता है यहाँ पे। अब इसमें समझने वाली बात क्या है, इसको पहले हम समझते हैं, यहाँ पर इसको थोड़ा अंडरस्टैंड करते हैं, आपको पता चल जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पर जो है अभी आपसे पूछ क्या रहा है कि ये जो ब्लू कलर है, ये वाला जो ब्लू कलर है, ये ब्लू कलर क्यों आसमान दिखाई देता है? जब आप कहाँ से देखते हैं? जब आप अर्थ के बाउंड्री, अर्थ के लेवल से देखते हैं तो। जबकि सैटेलाइट में देखेंगे तो वो क्यों डार्क दिखाई देता है? देखिए पहली बात तो जो सैटेलाइट वाला है उसका आंसर आप खुद ही लिखो यार। देखो इतना मैं थ्योरी नहीं लिखूंगा तो आपको खुद ही बना के आना चाहिए। अगर कोई सैटेलाइट से देखता है तो उसको डार्क इसलिए दिखाई देता है क्योंकि वहां पर कोई स्पेस ही नहीं है, कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता है। यानी स्पेस की अगर हम बात करें तो स्पेस में आप क्या लिखोगे, there is no atmosphere in space, no atmosphere, कोई एटमॉस्फेयर होता ही नहीं है। तो भाई जब कोई एटमॉस्फेयर नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, no scattering of, no scattering of sunlight या बीम ऑफ लाइट, जो आप लिखना लिख लो, वहां पर सनलाइट कोई स्कैटरिंग ही नहीं होगा। तो जब स्कैटरिंग नहीं होगा तो कैसा दिखेगा वो, वो दिखेगा appears blue, sorry appears dark है, वो डार्क दिखेगा। ये तो एक पार्ट का आंसर हो गया। लेकिन अभी जब हम अर्थ से देखते हैं तो वहां पर हमें क्यों दिखाई देता है, कैसा हमें दिखाई देता है, ब्लू दिखाई देता है। तो ब्लू दिखाई देता है, रेड क्यों नहीं दिखाई देता है, ऑरेंज क्यों नहीं दिखाई देता है, येलो क्यों नहीं दिखाई देता है, ग्रीन क्यों नहीं दिखाई देता है, इंडिगो, वायलेट, ये सारे कलर क्यों नहीं दिखाई देते हैं? केवल और केवल ब्लू ही हमें क्यों, हालांकि कई बार आपको येलो इस कलर दिख जाता है, कभी रेडिश दिख जाता है, पर जनरली आपको ब्लू कलर दिखता है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि जो ब्लू कलर होता है, जो ब्लू कलर होता है ना, उसका जो, अगर आप देखिए, अगर मैं बात करता हूँ, देखिए रिलेशन होता है इंटेंसिटी और वन बाई लेमडा का पावर फोर, ये रिलेशन होता है। इस रिलेशन से हमें क्या पता चलता है, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। इस रिलेशन से हमें ये पता चलता है <clears throat> कि यहाँ पे अगर लेमडा यानी वेवलेंथ, लेमडा यानी वेवलेंथ ज़्यादा होगा तो इंटेंसिटी कम जाएगा। आप समझिए, इंटेंसिटी कम जाएगा, आप समझना आपको इंटेंसिटी क्या हो जाता है, कम जाता है यहाँ पे। लेकिन यदि लेमडा कम हो जाए तो इंटेंसिटी उसका बढ़ जाता है, राइट। तो यहाँ से इसीलिए हम कहते हैं यहाँ पे कि चूंकि ब्लू कलर का, ब्लू, ब्लू वाले का शॉर्टर वेवलेंथ होता है, क्या होता है, शॉर्टर वेवलेंथ होता है। तो शॉर्टर वेवलेंथ होने की वजह से ये मोर स्कैटर होता है, ये ज़्यादा स्कैटरिंग करता है, मोर स्कैटरिंग करता है। और जब ये ज़्यादा स्कैटरिंग करेगा तो ऑब्वियसली ब्लू दिखाई देगा आपको। तो आप कहेंगे कि एक बात बताओ, अगर रेड से वायलेट की ओर हम जाते हैं तो लेमडा डिक्रीज करता है, लेमडा क्या करता है, डिक्रीज करता है। तो ब्लू से भी कम वेवलेंथ तो इंडिगो का होगा, इससे भी कम वेवलेंथ तो वायलेट कलर का होगा। तो फिर वायलेट वाला एंड इंडिगो वाला ये क्यों नहीं दिखाई देता भाई साहब?
ये क्यों नहीं दिखाई देता है, केवल ब्लू ही क्यों दिखाई देता है? क्योंकि हमारी जो आईज होती है वो ज़्यादा ज़्यादा सेंसिटिव होती है ब्लू कलर के लिए, डैट्स वाई हमें केवल ब्लू दिखाई देता है, वायलेट और इंडिगो नहीं दिखाई देता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर कि क्या इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। तो explain why the sky when observe from earth appears blue, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर ये हो जाएगा कि, uh, blue colour have a shorter wavelength due to, uh, blue colour more scattered than others colours. Uh, <clears throat> उसमें आप ये लाइन भी जोड़ सकते हैं कि neighbourhood colours like violet and indigo also have the very shorter wavelength, but our eyes are more sensitive, uh, for blue colour, that's why we, uh, we see that या स्काई अपीयर्स ब्लू। और वही इसका क्या आंसर हो जाएगा, in the space there is no atmosphere in the space, so there is no scattering of light, and that's why, uh, any person या any observer when, uh, observe the sky from the satellite it appears dark. ये आंसर आप लिख लेना अपने हिसाब से। अगला बात करते हैं, waves of wavelength 3900 angstrom and 7800 angstrom are found in the scattered beam of light, uh, scattered sunlight in the smoke of a chimney. कोई चिमनी का है जो धुआं निकल, जो होता है स्मोक है। They find the ratio of the intensities of two wavelengths in the scattered beam. तो आपको इंटेंसिटी बताना है, तो आपको इस रिलेशन को लेके जाना है जहां पर आप देखते हैं कि इंटेंसिटी जो होता है वो रिलेशन करता है वेवलेंथ के पावर 4 का, है ना, ये रिलेशन करता है। तो यहाँ पर जो है आपको क्या दे रखा है, ये तो ए पार्ट वाले का था जो मैंने डिटेल आपको बताया। बी पार्ट वाले क्या है, देखिए लेमडा 1 कितना दे रखा है, लेमडा 1 दे रखा है 3900 एंगस्ट्रॉम दे रखा है, और लेमडा 2 कितना दे रखा है, लेमडा 2 दे रखा है 7800 एंगस्ट्रॉम दे रखा है, राइट। तो अगर इसके, इसके हिसाब से अगर आप रिलेशन सेट करेंगे तो आपको रिलेशन यहाँ पर मिल जाएगा। और रिलेशन क्या कहता है आप इसको समझिए। देखिए रिलेशन के हिसाब से अगर आप आई वन करेंगे तो आई वन क्या हो जाएगा, वन बाई लेमडा वन का पावर 4, और अगर आप आई टू करेंगे तो वन बाई लेमडा टू का पावर 4। अगर इसे इक्वेशन 1 इक्वेशन 2 मानते हैं तो हम बोल सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, इक्वेशन 1 और 2 से हम क्या बोल सकते हैं कि अगर आप आई वन, अगर आप I one upon I two निकालते हैं यहाँ पे, तो ये वाला लेमडा 2 ऊपर चला जाएगा क्योंकि 1 बाई लेमडा 1 पावर 4 है, 1 बाई लेमडा 2 पावर 4 है, तो लेमडा 2 पावर 4 ऊपर चला जाएगा और लेमडा 1 पावर 4 नीचे आ जाएगा। तो इसको सिंपली आपको सोल्व कर लेना है, और सोल्व करने के बाद देखिए यहाँ पर क्या कैसे सोल्व हो जाएगा। लेमडा 2 कितना है 7800 और इसका पावर 4 और नीचे 3900 इसका पावर 4। इसका आप रेशियो निकाल लेंगे, जो आंसर आएगा वही यहाँ पर रेशियो आएगा intensities of two wavelengths in the scattered beam of light का, राइट। तो यहाँ पर आप सोल्व करेंगे तो बहुत ईजी है, कोई हार्ड नहीं है यहाँ पर। अगर आप इसको स्प्लिट करेंगे तो 7800 इसको 4 टाइम आपको लिखना पड़ेगा, फिर कितना टाइम लिखना पड़ेगा, इसको 4 टाइम लिखना पड़ेगा और नीचे इसको भी 4 टाइम लिखना पड़ेगा।
या तो आप इसको कट कर सकते थे। तो देखिए ये जीरो इससे कट जाएगा, ये जीरो इससे कटेगा, ये वाला जीरो इससे कटेगा, और एक और घट गया ना यहाँ पर, और एक, एक और ये जीरो इससे कटेगा। तो बाकी इसका रेशियो आप निकाल लेना, क्योंकि वो 78 है और ये 39 है, तो आप ऐसा बोल सकते हो तेरह छः अठहत्तर तिरतिया उनचालीस, थर्टीन का टेबल पढ़ोगे ना तो 6 और 39, ये तो दुगना ही हो गया, ये, ये तो दुगना ही, नौ दुनिया अट्ठारह, तीन नौ छः एक सात, ये तो 2 हो गया, 2 इससे भी कटा 2, इससे भी कटा 2, इससे भी कटा 2, दो दूनी चार दूनी आठ, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो सिक्सटीन इज टू वन इसका रेशियो आ जाएगा, इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, सिक्सटीन इज टू वन। तो हमने ये वाला सोल्व कर लिया। चलिए आगे हम लोग जो देख लेते हैं जरा 26 वाले को देखते हैं। In a prism of equiangular base the refracted ray is found to be parallel to the base of its principal section corresponding to an angle of incidence of 45 degree. Calculate. अब आपको कैलकुलेट क्या क्या करना है, एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन ये कैलकुलेट करना है एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करना है। या ऑप्शन में भी एक सवाल दे रखा है जहां refractive, uh, refractive angle of a prism is 30 degree and its mu v, mu y and mu r। हालांकि ये रिटन स्टेटमेंट था जिसमें कहा गया था कि refractive index of violet colour is 1.64, reflective, refractive index, uh, for yellow colour is 1.60 and refractive index for red colour is 1.56। Then the find the angle of deviation of the corresponding colours. In colours का सबका डेल्टा एम निकालना है आपको, साथ में इसका डिस्पर्सिव पावर भी आपको फाइंड आउट करना है। तो आइए एक बार इसको समझते हैं, एक बार अंडरस्टैंड करते हैं और यहाँ पर अपने साथ सॉल्व करते हैं। अगर आपको आता है तो वीडियो को आप पॉज कर लो, पॉज करके खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो इसको मिलकर सॉल्व करते हैं, बहुत ईजी है और इसके बाद ये वाला सेक्शन भी हम कंप्लीट कर लेंगे, तो कोई हार्ड नहीं है ये। यानी समझिए आपका एक रिवीजन हो रहा है जो चैप्टर्स होते हैं, क्योंकि अब तक थ्योरी थ्योरी पढ़ रहे थे तो आपको जो है सामना इन सवालों से ही होता है और सवालों के जरिए ही आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। देखिए यहाँ पर समझते हैं, किसी प्रिज्म की बेसिक बात करते हैं हम लोग थोड़ा सा। देखिए ये मान के चलिए प्रिज्म है ये, ठीक है, ये वाला एक प्रिज्म है, ठीक है। अब ये जो प्रिज्म आपको दिख रहा है, इस प्रिज्म में होता क्या है कि कोई भी मान के चलिए बीम ऑफ लाइट इधर से आया, इधर से आया, फिर ये वाला इस तरीके से, और यहाँ से ये ऐसे निकल गया। तो इस तरीके से ये चैप्टर मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। जो लाइट इधर से आपको दिख रहा है, लेफ्ट साइड से दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं इंसिडेंट, इंसिडेंट रे के नाम से जानते हैं, राइट। और ये वाला क्या होता है, इमरजेंट रे होता है, ये बाहर निकलने वाला इमरजेंट रे हो गया ये आपका। और यहाँ पर ये रिफ्रैक्टिव रे होता है। और ये वाला जो एंगल आपको दिखता है, अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो इस एंगल को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ प्रिज्म, क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ प्रिज्म के नाम से जानते हैं। This angle is called prism का एंगल कहते हैं, एंगल ऑफ प्रिज्म के नाम से जानते हैं। सो यहाँ पर बच्चों आप ध्यान से देखो और समझोगे तो एक चीज़ क्लियर हो जाएगी कि यहाँ से कुछ रिलेशन आपको समझना है। उस रिलेशन से पहले देखो कहाँ कहाँ बनेगा, तो यहाँ पर आप एक परपेंडिकुलर डाल दो यहाँ पर नॉर्मल, तो ये वाला एंगल आई हो गया, ये वाला एंगल आर हो गया, और इसको एक्चुअली जाना था ऐसे, इसको जाना था ऐसे, लेकिन चला गया इधर। तो यहाँ पर ये जो एंगल होता है इसको बोलते हैं डेल्टा एम। एम मतलब मिनिमम बोलते हैं, मिनिमम डेविएशन, या सिंपली डेल्टा भी आप बोल सकते हैं इसको। चलिए इसको डेल्टा बोल सकते हैं। नहीं, इसको जाना था सीधा, अगर ये प्रिज्म नहीं होता तो नहीं इधर मुड़ गया, तो इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन बोलते हैं। This is called angle of deviation, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन इसको कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, क्या क्या आपको ध्यान रखना है मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे देखिए रिलेशन की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पर delta plus angle A is equal to angle I plus angle E. यहाँ जो एंगल बनता है ये वाला, ये एंगल ई बनता है यहाँ से, this is angle is called angle E बनता है। तो ये एक रिलेशन तो आपको ये ध्यान रखना है। दूसरा रिलेशन आपको ध्यान रखना है कि ये मान के चलिए ये आर वन है और यहाँ से ये वाला मान के चलिए ये are to है, तो एंगल आर वन और एंगल आर टू ये एंगल ए का इक्वल होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ये जनरल हो गया, ये जो मैं लिख रहा हूँ ये जनरल है, ठीक है, ये जनरल है। बट अगर आपसे कहता है कि आ, कुछ ऐसा प्रिज्म में से, कुछ प्रिज्म में से ऐसा जा रहा है कि ये वाला लाइट इसके पैरेलल है, ये वाला लाइट इसके पैरेलल है, ठीक है, ये इधर से आ रहा है और ये लाइट इसके पैरेलल है, बाकी इधर से निकल जा रहा है, तो इस कंडीशन में होता क्या है कि मिनिमम डेविएशन होता है। मिनिमम डेविएशन मतलब बहुत ज़्यादा डेविएट नहीं करता अपने रास्ते से ये, है ना, इसको बोलते हैं, यहाँ जो ये बनता है इसको बोलते हैं फिर मिनिमम डेविएशन, मिनिमम डेविएशन के नाम से इसको जानते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ, इस कंडीशन में इसको बोलते हैं हम लोग minimum deviation, this is minimum deviation. तो मिनिमम डेविएशन केस में क्या होता है कि यहाँ जो आपका एंगल आई होता है और यहाँ जो एंगल ई, आई, ई और ई, जो एंगल आई है और एंगल ई है दोनों ही इक्वल हो जाता है। और इसका ग्राफ भी मैंने आपको बताया था कि इसका ग्राफ जो है कुछ इस तरीके से था, ये कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ था, जहाँ पर इस वाले पॉइंट पर ये सिंगल था, जहाँ पर बाकी सारे पॉइंट पर दो दो जगह कट रहा था, यहाँ भी कट रहा था, यहाँ भी कट रहा था, लेकिन केवल यही एक पॉइंट था जहाँ पर आप देख रहे थे ये वाला कट रहा था। तो यहाँ से इसीलिए आप चैप्टर पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। तो जब एंगल आई और एंगल ई इक्वल होता है तो इसको जरा यहाँ पर आप पुट कर दोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ जो आर बनेगा ये दोनों ही इक्वल बनेगा, यहाँ दोनों ही इक्वल बनेगा। तो यहाँ से इस कंडीशन से जो आर वन है और ये are to है दोनों ही आर होता है, दोनों ही बराबर होगा। कब? जब ये पैरेलल जाएगा तो। और सवाल पैरेलल पर ही पूछा है आपसे प्रिज्म का, और साथ में पूछा है कि ये इक्वी एंगुलर है, यानी कि आपको साठ डिग्री साठ डिग्री दे रहा है कि ये सिक्सटी सिक्सटी डिग्री है, इक्वी मतलब एक सौ अस्सी डिग्री बराबर एंगल है। तो अगर आप इस रिलेशन को यहाँ पुट करेंगे तो इस रिलेशन को पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये डेल्टा प्लस एंगल ए यहाँ आप एम वर्ड यूज करेंगे मिनिमम, और ये एंगल आई और ये भी हो गया एंगल आई। तो यहाँ angle I is equal to formula क्या हो गया, delta M plus delta A divide by two. ये इसका फार्मूला निकल गया। इसको मैं इस तरीके से कर देता हूँ, ये निकल गया इसका। चलिए, और अगला अगर आप बात करते हैं कि एंगल आर वन और आर टू दोनों ही आर हो जाए तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, angle R is equal to क्या हो जाएगा, ए बाई टू हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही इक्वल हमने कर दिया है। तो इसी के बिहाफ पे हम लोग निकालते हैं। साथ में यहाँ पर आप जानते हैं कि कोई भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना होता है तो वही स्नेल्स लॉ होता है। और क्या स्नेल्स लॉ कहता है, तो mu is equal to sine I upon sine R होता है, ठीक है। ये भी आप जानते हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला जाता है, ठीक है। डिस्पर्सिव, डिस्पर्सिव पावर अगर आपको निकालने के लिए कहेगा तो डिस्पर्सिव पावर कैसे निकालते हैं, डिस्पर्सिव पावर के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो देखिए डिस्पर्सिव पावर अगर आपको निकालने के लिए कहेगा, मैं यहाँ सारे फॉर्मूले लिख देता हूँ, फिर फटाफट सोल्व कर देंगे, आप खुद सोल्व कर लोगे। अगर डिस्पर्सिव पावर कहता है तो एवरेज, देखिए ऊपर में सबसे मैक्सिमम जैसे विबग्योर लिखिए, विबग्योर, विबग्योर में यहाँ पर ये आप देखेंगे ध्यान से तो सबसे ज्यादा डेविएशन किसका होता है, सबसे ज्यादा डेविएशन किसका होगा बताइए। सबसे ज्यादा डेविएशन जो आपको मिलता है वायलेट कलर का मिलता है। किसका मिलता है सबसे ज्यादा डेविएशन? वायलेट कलर का। तो अगर वायलेट कलर का सबसे ज्यादा डेविएशन होगा तो यहाँ पर जो डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला होता है, मैं डीपी लिख देता हूँ, डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला जो होता है lambda V minus lambda R, सबसे कम डेविएशन, और नीचे में येलो कलर का हम लोग ले लेते हैं कि येलो कलर का है ये, इस तरह से लेमडा के टर्म्स में हो गया। अगर इसी को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में लिखेंगे तो ये वाला कुछ डीपी ऐसा निकल जाएगा। देखिए कैसा निकल जाएगा, इसका फॉर्मूला एक बार मैं देख लेता हूँ। फॉर्मूला बिल्कुल ठीक सोच रहा हूँ मैं, चलिए बिल्कुल फार्मूला ठीक सोच रहा हूँ, कोई गड़बड़ नहीं है। यहाँ पर केवल आपको कर देना म्यू वी और इसको कर देना म्यू आर और ये हो जाएगा म्यू बाई माइनस वन, ठीक है। तो ये आपका हो गया अगर आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में निकालेंगे तो। ये सारी चीज़ें हमने निकाल लिया, सारी चीज़ें जान लिया। आइए सवाल पे आते हैं और सवाल पे आने के बाद इसको फटाफट सोल्व करते हैं। मैंने बैकग्राउंड तैयार कर दिया है, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना काम करना है। तो अब इसके हिसाब से यदि आप बात करते हैं यहाँ पे, तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि ये कह रहा है इन अ प्रिज्म इक्वी, इक्वी एंगुलर बेस है, यानी कि अगर 26 वाले की हम बात करते हैं, ये नया मार्कर है, अगर 26 वाले की बात करते हैं तो एंगल ए कितना दे रखा है, 60 डिग्री। फिर base of the refractive ray is found to be parallel to the base of its, ये पैरेलल हो गया। चलो जी, principal section corresponding to angle I कितना दे रहा है, एंगल आई दे रहा है 45 डिग्री। और calculate the angle of minimum, तो ये वाला आपको, ये आपको पता करना है और साथ में आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता करना है, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें पता करनी है आपको। तो देखिए सिंपल सा फंडा है, आप इस वाले फार्मूले का इस्तेमाल कर लेंगे, इस वाले फार्मूले का। तो इस वाले फार्मूले में क्या होता है, angle I is equal to delta M plus delta A divide by two. तो यहाँ से अगर डेल्टा एम निकालेंगे तो कैसा निकल जाएगा, निकल जाएगा यहाँ पर two of angle I minus angle A, यही निकल जाएगा ना। सो यहाँ पर अगर वैल्यू पुट करेंगे तो एंगल आई हो जाएगा two into forty five degree minus sixty degree, तो ये आ जाएगा ninety minus sixty thirty degree. चलिए थर्टी डिग्री आ गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, sine I upon sine R. तो पहले आर पता कर लेते हैं हम लोग। तो आर क्या हो जाएगा, एंगल ए बाई टू, इस रिलेशन से, इस वाले रिलेशन से, तो ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री बाई टू, यानी आ गया थर्टी डिग्री। तो म्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, sine I upon sine R. तो साइन आई कितना हो गया, साइन आई फोर्टी फाइव डिग्री, और आर कितना हो गया, साइन थर्टी डिग्री। तो ये वन बाई रूट टू और ये वन बाई, ये वन बाई टू, टू से टू कटेगा तो रूट टू इसका आंसर आ जाएगा। आप इसको सोल्व कर लेंगे। तो ट्वेंटी सिक्स वाला हमने ये वाला सोल्व कर दिया, आपके सामने ही सोल्व कर दिया फटाफट। अच्छा, अब ये वाला थोड़ा सा देख लेते हैं कि, अ, और वाला मैं क्या कह रहा था। तो और वाला हम कह रहा था refractive angle of prism is thirty degree. तो यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूँ, ये सॉल्यूशन को मिटा देता हूँ मैं, इस वाले को मिटा के जरा इसके अथवा वाला जो और वाला होता है उसको सोल्व कर लेते हैं। तो और वाले में आ जाते हैं थोड़ा सा, ट्वेंटी सिक्स वाले में क्या क्या दे रहा है, the refractive angle of a prism is thirty degree, यानी एंगल आई कितना दे रहा है, थर्टी डिग्री दे रहा है। और it's, uh, mu V, mu V दे दिया one point six four, mu by कितना दे दिया वन पॉइंट सिक्स जीरो, और म्यू आर कितना दे दिया वन पॉइंट फाइव सिक्स। तो आपसे पूछता है हर किसी का, जैसे ये डेल्टा एम रेड का निकालिए, डेल्टा एम वायलेट का, अलग अलग सबका निकालिए, और डिस्पर्सिव पावर निकालिए। चलिए पहले डिस्पर्सिव पावर निकाल लेते हैं। तो अगर यहाँ से डिस्पर्सिव पावर निकालना हो तो सिंपल ये फॉर्मूला लगा दीजिए, mu V minus mu R upon mu by minus one. तो म्यू वी कितना है, म्यू वी है one point six four minus red का है वन पॉइंट फाइव सिक्स और जो बीच का है वो है वन पॉइंट सिक्स जीरो। तो इसको आप उम्मीद करते हैं आप इसको सोल्व कर लेंगे, सोल्व करके जो भी आएगा ये इसका आंसर आ जाएगा। मैं आगे छोड़ देता हूँ। अब आगे आपसे क्या पूछ रहा है, आगे आपसे पूछ रहा है एंगल्स पूछ रहा है। देखिए तो एंगल्स में हमने अभी जस्ट पहले निकाला था, यहाँ पर एक एक करके हमें निकालना पड़ेगा सबका एंगल्स, क्योंकि अभी यहाँ पर देखिए क्या होता है, यहाँ पे इस वाले फार्मूले पे आ जाएंगे तो देखिए अगर आप म्यू आते हैं, म्यू वी की बात करते हैं तो म्यू वी क्या हो जाएगा, sine I upon sine R, यही हो जाएगा ना। आर तो मालूम है, आर आपका, आर नहीं मालूम है, आर नहीं मालूम है, आर नहीं मालूम है, क्या पूछे थे, ये, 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 ये डेल्टा एम निकालना है यहाँ पर। चलिए यहाँ पर पहले आर निकाल लेते हैं, क्योंकि आर निकलेगा, आर निकलेगा तभी काम होगा। डेल्टा एम निकालना है ना यहाँ पे, तो, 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 तो डेल्टा एम निकालना है। तो इसमें देखो यहाँ पर क्या है, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, क्योंकि हमें डेल्टा एम निकालना है, यहाँ पर ये निकालना है, आई मालूम है, ए नहीं मालूम है। तो ए तब निकलेगा जब यहाँ से आर निकल जाएगा, क्योंकि ए निकालने का और कोई तरीका है ही नहीं, यही ए निकालने का तरीका होता है टू आर वन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से क्या हो जाएगा, sine R is equal to हो जाएगा साइन आई की वैल्यू कितनी है, thirty degree upon mu B, mu B कितना हो गया आपका वन पॉइंट सिक्स फोर। इसी तरीके से अगर आप निकालेंगे बारी बारी से साइन आर अगले वाले का, तो साइन थर्टी अपॉन अब क्या हो जाएगा यहाँ पर म्यू कितना हो जाएगा, म्यू बाई हो जाएगा, यानी कि आप यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ अगर आप साइन आर निकालेंगे इसका, तो ये आ जाएगा, मान के चलते हैं कि साइन आर, ये आर वन है, ये आर टू है और ये आर थ्री है, है ना, एक एक करके वायलेट येलो और रेड की बात करते हैं। तो यहाँ पर साइन थर्टी, यहाँ देखो माइनस वन छूट गया था यहाँ मुझसे, साइन थर्टी अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा, म्यू आर हो जाएगा। तो यहाँ पर साइन आर टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, ऊपर वन बाई टू हो गया और नीचे कितना हो जाएगा, ऊपर वन बाई टू हो गया है, और नीचे क्या हो जाएगा, तो नीचे वैल्यू पुट करो जी, कितना है म्यू बाई का वन पॉइंट सिक्स जीरो, इसको आप सोल्व करोगे साइन आर थ्री कितना हो जाएगा, ऊपर वन बाई टू और नीचे वन पॉइंट फाइव सिक्स। तो इसको आप सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद यहाँ पर हर किसी का आपको निकालना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर आपको ए वन फाइंड करना पड़ेगा, आर वन निकल जाएगा तो ए वन आप पता कर लेंगे, तो ए वन कैसे निकल जाएगा टू आर वन, यहाँ ए टू कैसे निकल जाएगा टू आर टू, और यहाँ ए थ्री कैसे निकल जाएगा टू आर थ्री। समझ में आ रहा है, एंगल निकाल देंगे ना, एंगल। तो जब ए पता हो जाएगा ना आपको, तो इस वाले फॉर्मूले पे आ जाना, इस वाले फॉर्मूले पे आ जाना, और यहाँ पर आने के बाद क्या करोगे, इस ए की वैल्यू पुट कर दोगे। जैसे ए वन के लिए काम करेंगे तो यहाँ ए वन रखेंगे, यहाँ आई की वैल्यू तो वही रहेगी, तो यहाँ डेल्टा एम आपका निकल जाएगा। इस तरह से इसका डेल्टा एम निकाल सकते हैं और इसका डेल्टा एम निकाल सकते हैं। तो छोटा सा कैलकुलेशन का हिस्सा है और कुछ नहीं है। तो मैं यहीं पर इसको बाइंड अप करता हूँ।
और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसे सोल्व करेंगे। फिर भी अगर ना सोल्व हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी अब ऐसा कुछ रहा नहीं गया है, अगर फिर भी ना हो तो इसका मतलब आपको चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत है। मतलब मैंने आपको इतना हिंट दिया, हिंट देने के बाद भी यदि आप इसको नहीं बना पा रहे हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आपको एक बार चैप्टर पढ़ना चाहिए, जाके रिवाइज करना चाहिए। तो आप जाके चैप्टर पढ़ सकते हैं। तो इसी के साथ इसको मैं वाइंड अप करता हूँ और फिर ऐसे ही करके 2021 में अलग-अलग चैप्टर्स के क्वेश्चंस के जो सॉल्यूशन है हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। तब तक ऐसे ही हंसते खिलखिलाते मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।